Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि एनटीए ने रिजल्ट की डेट 7 सितंबर 22 अनाउंस कर रखी है, तो क्या मद्रास हाई कोर्ट का वो केस जो ओएमआर टेम्परिंग के regarding है वो इसको इफेक्ट कर सकता है? क्या हुआ उस केस की हियरिंग के दौरान? और साथ ही साथ हम ये भी चर्चा करेंगे कि जो मद्रास हाई कोर्ट में 50% private seat government fees वाला केस चल रहा था उसकी क्या अपडेट है, उसके बारे में भी जानेंगे हम। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप Counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है और इसको आप हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने 2022 में आपको कैसे चॉइस फिल करनी है, Seat Matrix, fees के बारे में सारी जानकारी दे रखी है। हर एक स्टेट के Counseling प्रोसेस के बारे में, सर्विस बॉन्ड के बारे में सब कुछ इसमें बता रखा है। ये बुक आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। जैसे ही आप इसको डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। अब बात करेंगे हम नीट के result के बारे में। तो अभी तक आपको मालूम चल ही गया होगा कि मद्रास हाई कोर्ट में एक नीट एस्पिरेंट ने 5 सितंबर 22 को एक केस फाइल किया है, जिसमें कहा है कि 17 जुलाई 22 को जो नीट का Exam हुआ था उसमें उसने अराउंड 167 क्वेश्चंस के आंसर दिए थे, उसने 13 क्वेश्चन ही छोड़े थे, मगर ओएमआर सीट में अभी 120 क्वेश्चन के आंसर ही शो हो रहे हैं। इस ओएमआर में उसके 60 क्वेश्चन छूटे हुए दिखा रहे हैं। तो ये केस मद्रास हाई कोर्ट द्वारा एक्सेप्ट कर लिया गया था और इसकी जो हियरिंग डेट थी वो 6 सितंबर 22 रखी गई थी। 6 सितंबर 22 को इस केस की कोई नेक्स्ट हियरिंग डेट नहीं दी गई और न ही एनटीए को result पब्लिश करने के लिए कोई स्टे ऑर्डर दिया गया। तो इससे साफ जाहिर होता है कि नीट के result जारी होने पर इस केस का कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि ऐसे केसेज में बहुत ज़्यादा समय लगता है। हालांकि ओएमआर टेम्परिंग के केस तो हर साल देखने को मिलते हैं, मगर 2020 का केस तो अभी भी सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। उसमें कहा गया था कि एक नीट एस्पिरेंट की उसकी ओएमआर डिस्प्ले की गई थी तो उसमें 594 मार्क्स आ रहे थे, मगर result में उसके 248 मार्क्स ही शो हुए। हालांकि उसको 594 के स्कोर के बेस पर टुटकोडी medical college में admission दिया गया था, मगर एनटीए का कहना है कि उसके पास 248 मार्क्स वाली ओएमआर ही अवेलेबल है और ओएमआर अपलोडिंग का काम निक द्वारा किया जाता है। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि इस प्रकार के जो केसेज होते हैं उनमें बहुत ही ज़्यादा समय लगता है। तो result डिक्लेयर होने की ज़्यादातर संभावना आज 7 सितंबर की ही है, मगर 4 सितंबर को री नीट हुआ था, इसका result तैयार करने में अगर एनटीए को समय लगता है तो result एक दो दिन डिले हो सकता है। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जैसे ही result डिक्लेयर होगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। जैसा कि हमारे पुराने व्यूअर्स हैं उनको पता है कि हम सबसे पहले इस प्रकार की अपडेट लेके आते हैं।
रिजल्ट के बारे में जैसे ही कोई अपडेट मिलेगी हम आपको सबसे पहले इन्फॉर्म करेंगे। दूसरा अपडेट 50% सीट्स वाला है, तो इसकी जो नेक्स्ट हियरिंग डेट है वो फ्राइडे को सितंबर 9 को इसमें हम ये एक्सपेक्टेड कर सकते हैं कि ये 9 सितंबर को इसका डिसीजन आ जाएगा। तो ये दो अपडेट्स थे जो मैंने आपको बता दिए हैं। बाकी जैसे ही इसके बारे में कोई अपडेट मिलेगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।